अस्सलाम वालेकुम। upwork पे proposal की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, क्योंकि अगर आप प्रोफेशनल वे में proposal सेंड करेंगे क्लाइंट को और अगर क्लाइंट को आपका proposal पसंद आएगा तो ही क्लाइंट आपको कंसीडर करेगा, मैसेज करेगा और ऑर्डर प्लेस करेगा। तो आज की वीडियो में मैं आपको लाइव proposal सेंड करके दिखाऊंगा upwork पे और आपको बताऊंगा कि किस तरह से आपने upwork पे proposal सेंड करना है जिससे आपको ऑर्डर्स मिलने के चांसेस बढ़ जाएंगे। तो चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पे और सेंड करते हैं लाइव proposal upwork पे।
तो upwork का अकाउंट मैंने लॉगिन कर लिया है और आपको इस तरह से इंटरफेस शो होता है जब आप अपना upwork का अकाउंट लॉगिन करते हैं। और इधर आपको क्लाइंट्स के प्रोजेक्ट शो होते हैं और इन प्रोजेक्ट्स में से जो भी प्रोजेक्ट आप कंप्लीट कर सकते हैं उसको आप ओपन करते हैं और proposal सेंड करते हैं। और फिर अगर क्लाइंट को आपका proposal पसंद आए तो क्लाइंट आपको ऑर्डर प्लेस कर देता है या फिर मैसेज करता है और प्रोजेक्ट को डिस्कस करता है। और इसके अलावा आप फाइंड वर्क वाले सेक्शन में आके फाइंड वर्क पे भी क्लिक कर सकते हैं और फिर भी आपको इधर क्लाइंट्स के प्रोजेक्ट शो हो जाएंगे। और इधर से आपने क्लाइंट्स के प्रोजेक्ट्स जो है वो देखने होते हैं और चेक करना होता है कि कौन सा प्रोजेक्ट आप कंप्लीट कर सकते हैं, फिर उस पर आपने proposal सेंड करना होता है। इधर तीन ऑप्शंस हैं, बेस्ट मैचेस की और मोस्ट रिसेंट की और सेव जॉब्स की। बेस्ट मैचेस वो होते हैं प्रोजेक्ट्स जो आपके स्किल से बेस्ट मैच करते हैं। और upwork का अकाउंट बनाते हुए आपने उधर स्किल्स भी ऐड किए होते हैं, जो भी स्किल्स आपके पास होते हैं तो उन स्किल्स से रिलेटेड ही आपको इधर प्रोजेक्ट शो होते हैं। और इसके अलावा मोस्ट रिसेंट पे क्लिक करें तो इधर वो प्रोजेक्ट शो होते हैं जो कि मोस्ट रिसेंटली पोस्ट हुए होते हैं क्लाइंट्स की तरफ से। और ये वाला जो ऑप्शन है ये काफ़ी ज़्यादा मुझे पसंद है, क्योंकि इससे होता ये है कि मोस्ट रिसेंट प्रोजेक्ट्स आपको शो होते हैं और जैसी प्रोजेक्ट पोस्ट हो आप क्विकली उस पर proposal सेंड कर दें। तो इससे होगा ये कि क्लाइंट को जो है काफ़ी प्रपोजल्स नहीं आए होंगे स्टार्टिंग में और थोड़े से प्रपोजल्स क्लाइंट के पास होंगे स्टार्टिंग में, तो हो सकता है कि क्लाइंट आपसे बातचीत करे और आपको ऑर्डर प्लेस कर दे। उसके बाद सेव जॉब्स की ऑप्शन है। इसमें ये होता है कि कोई प्रोजेक्ट अगर आपको पसंद आता है और आपको लगता है कि आप वो बाद में उस पर proposal भेज सकते हैं तो आप इधर हार्ट पे क्लिक करते हैं और ये सेव जॉब्स वाले सेक्शन में आ जाता है और फिर बाद में आप इस पर proposal भेज सकते हैं। तो मोस्ट रिसेंट वाले ऑप्शन पे मैं क्लिक कर रहा हूँ। आप बेस्ट मैचेस के ऑप्शन पे भी क्लिक करके इधर से proposal भेज सकते हैं किसी प्रोजेक्ट पे, लेकिन मोस्ट रिसेंट का जो ऑप्शन है ये मुझे पसंद है और इस पे जल्दी ऑर्डर्स मिलते हैं। तो मुझे इधर प्रोजेक्ट शो हो रहे हैं जो मोस्ट रिसेंटली पोस्ट हुए हैं क्लाइंट्स की तरफ से। और ये देखते हैं मिनिमलिस्ट लोगो डिज़ाइन, तो इस पे मैं क्लिक करता हूँ और इस पे हम proposal भेजते हैं और ये क्लिक करता हूँ और मज़ीद डिटेल्स इधर अब मुझे शो हो रही हैं।
ये देखें, इसमें we are seeking a talented and experienced minimalist graphic designer to join our team for a variety of projects. तो डिफरेंट टाइप के ग्राफिक डिज़ाइन के प्रोजेक्ट्स होंगे और as a minimalist designer you will be responsible for creating visually stunning designs with clean lines and a minimalistic approach. और ये देखिए फिक्स्ड प्राइस है वन ट्वेंटी डॉलर और ये मज़ीद डिटेल्स भी इधर शो हो रही है। प्रपोजल जो हैं अभी इस प्रोजेक्ट पे सिर्फ पाँच से दस ही जो है वो सेंड हुए हुए हैं, तो ये एक अच्छा प्रोजेक्ट है, इस पर हम proposal सेंड कर देते हैं। तो आप क्लिक करेंगे, इधर अप्लाई नाउ का ग्रीन बटन होगा, आपने अप्लाई नाउ पे क्लिक करना है और न्यू टैब में आपको कंप्लीट डिटेल्स शो होंगी प्रोजेक्ट की और इधर फिर आप proposal भेज सकेंगे। और इधर देखें, ये इधर लिखा भी हुआ है this proposal requires ten connects, तो टेन कनेक्ट्स आपके लगेंगे इस proposal भेजने में। तो बेसिकली कनेक्ट्स आपके यूज़ होते हैं जब भी आप कोई proposal सेंड करते हैं क्लाइंट को। तो नीचे आते हैं, देखें ये डिटेल्स हैं प्रोजेक्ट की और स्किल्स इधर शो हो रहे हैं जो रिक्वायर्ड हैं। ये अभी पढ़ते हैं प्रोजेक्ट को कम्प्लीटली और मज़ीद आपको डिटेल्स पहले दिखा दूँ। ये देखें, इसमें ये है कि क्लाइंट का जो बजट है वो वन ट्वेंटी डॉलर है और इसमें टेन परसेंट जो है वो फ़ीस होगी upwork की और आपको वन ज़ीरो एट डॉलर जो है आपके upwork के अकाउंट में मिलेंगे। तो इसका बजट जो है आप कम भी रख सकते हैं। तो अगर आप न्यू freelancer हैं तो इधर आप बजट इसलिए भी थोड़ा सा कम रख लें कि क्लाइंट को लगे कि उसके कुछ पैसे बच जाएंगे, तो हो सकता है क्लाइंट आपको कंसीडर कर ले और ऑर्डर प्लेस कर दे। तो क्लाइंट का बजट था वन ट्वेंटी डॉलर, मैंने इधर हंड्रेड लिखा है और टेन परसेंट जो है upwork की फ़ीस कटेगी और नाइन्टी डॉलर जो है upwork के अकाउंट में रिसीव होंगे। नीचे आते हैं, ड्यूरेशन पे आते हैं, ये लेस देन वन मंथ रख लेते हैं क्योंकि इतना जो है कम्प्लेक्स प्रोजेक्ट नहीं है और इतना टाइम टेकिंग प्रोजेक्ट नहीं है। लेस देन वन मंथ मैं रख लेता हूँ। और इधर आपने कवर लेटर लिखना है और इधर आपने जो भी आपका पोर्टफोलियो होगा वो आपने ऐड करना है। तो हम पढ़ते हैं प्रोजेक्ट। इधर लिखा हुआ है जी, we are seeking a talented and experienced minimalist graphic designer to join our team for a variety of projects. तो मिनिमलिस्ट ग्राफिक डिज़ाइनर चाहिए उनको जो कि डिफरेंट टाइप के डिज़ाइंस बनाए। और उसके बाद इन्होंने लिखा हुआ है as a minimalist designer you will be responsible for creating visually stunning designs with clean lines and minimalistic approach. तो ऐसा डिज़ाइनर चाहिए जो कि क्लीन और स्टनिंग डिज़ाइंस बनाए। और उसके बाद ये लिखा हुआ है you should have a strong eye for detail and understanding of current design trends and the ability to bring creative concepts to the life.
तो इनको एक ग्राफिक डिज़ाइनर चाहिए, मिनिमलिस्ट अप्रोच हो जिसकी, और क्लीन और स्टनिंग डिज़ाइंस बनाता हो। तो इधर अब हम कवर लेटर लिखते हैं। ये प्रोजेक्ट जो है आपने दो से तीन बार अच्छे से पढ़ना है। कोई भी प्रोजेक्ट हो आप दो से तीन बार पढ़ा करें। मैं अभी भी प्रोजेक्ट दो से तीन बार पढ़ता हूँ, जब भी proposal भेजता हूँ फिर ये समझ आती है ठीक से। और आप अच्छे से पढ़ें और उसके बाद समझें प्रोजेक्ट को, फिर आपने इधर कवर लेटर लिख के क्लाइंट को सेंड करना होता है। तो इस प्रोजेक्ट के मुताबिक मैं एक कवर लेटर लिखता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि किस तरह से आपने कवर लेटर लिखना है जिससे आपको जल्दी ऑर्डर्स मिलेंगे। तो कवर लेटर मैंने लिख लिया है। आपने सबसे पहले इधर हाई लिखना है और आगे कॉमा लगा देना है। आपने कोई सर या मैडम इस तरह से कुछ नहीं लिखना, हाई कॉमा और नेक्स्ट लाइन में आपने एक या आधी लाइन में क्लाइंट को बताना है अपनी सर्विस के बारे में, और उसके बाद आपका सारा फोकस क्लाइंट के प्रोजेक्ट पे होना चाहिए कि आप कैसे क्लाइंट का प्रोजेक्ट कंप्लीट करेंगे और क्या फाइल्स क्लाइंट को प्रोवाइड करेंगे और क्या-क्या क्लाइंट को मिलेगा। तो इधर मैंने लिखा है I am Shahzaib Sarfraz and I am experienced graphic designer and specialized in creating minimalistic designs. और इधर मैंने जो है क्लाइंट को बता भी दी है शुरू में ही कि मैं एक्सपीरियंस्ड ग्राफिक डिज़ाइनर हूँ, ताकि क्लाइंट को थोड़ा आइडिया हो जाए कि मेरे पास एक्सपीरियंस है और इस फील्ड से रिलेटेड मैं प्रोजेक्ट जो है अच्छे तरीके से कर सकता हूँ। और इसके अलावा मैंने ये भी बताया है मैं स्पेशलाइज्ड हूँ उस फील्ड में जो कि क्लाइंट को जिसकी ज़रूरत है। मैंने इधर लिखा है specialised in creating minimalist designs. तो क्लाइंट को मिनिमलिस्ट डिज़ाइनर चाहिए और मैंने इधर लिख दिया कि मैं इसमें स्पेशलाइज्ड हूँ। तो इससे क्लाइंट का जो है कॉन्फिडेंस थोड़ा सा बढ़ जाएगा कि यार ये स्पेशलाइज्ड है इस फील्ड में, तो इसको कंसीडर किया जा सकता है। उसके बाद मैंने जो है क्लाइंट को कहा है I am very much interested in designing minimalist logo design for you. और इसमें मैंने क्लाइंट को इंटरेस्ट अपना शो किया है कि इस तरह का प्रोजेक्ट जो है वो मैं बहुत अच्छे से कंप्लीट कर सकता हूँ, और मैंने इंटरेस्ट इधर शो कर दिया है कि I am very much interested in designing the logo. और उससे ये होगा कि क्लाइंट को लगेगा कि यार इस freelancer का काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट है इस प्रोजेक्ट में और काफ़ी इंटरेस्ट ले रहा है ये freelancer इस प्रोजेक्ट में, तो इसको कंसीडर किया जा सकता है। उसके बाद मैंने लिखा है I will design and deliver you the logo design within five days. तो मैंने पाँच दिन का क्लाइंट को कह दिया है ताकि क्लाइंट को ये हो कि यार टाइम से ही प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाएगा और लोगो मिल जाएगा। और इधर ही आपने एग्जैक्ट डेज लिखने हैं इधर कि कितने दिनों में आप प्रोजेक्ट डिलीवर करेंगे। और इधर मैंने लिखा है it will include two logo design concepts.
तो क्लाइंट को बता दिया कि एक लोगो डिज़ाइन कंसेप्ट की बजाय आपने, आपको जो है दो लोगो डिज़ाइन के कंसेप्ट्स मिल जाएंगे। तो इससे भी क्लाइंट को अच्छा लगेगा कि यार एक लोगो की बजाय ये freelancer जो है दो लोगो कंसेप्ट्स प्रोवाइड कर रहा है। और इससे भी क्लाइंट जो है वो कंसीडर कर सकता है आपको कि यार दो लोगो मिल जाएंगे, एक की बजाय दो ऑप्शन हो जाएंगी। फिर क्लाइंट उसमें से कोई भी सिलेक्ट कर सकता है और उसमें चेंजेस करवा सकता है। और उसके अलावा रिवीजन्स का भी बताया कि पांच रिवीजन्स जो हैं वो क्लाइंट के पास होंगी कि क्लाइंट ने कोई चेंजेस करवाने हों तो ये पांच रिवीजन्स है। और इसके बाद मैंने लिखा है please let me know in Upwork inbox if you need anything else as well, क्योंकि टाइटल में क्लाइंट ने इधर लोगो डिज़ाइन लिखा हुआ था और इधर डिटेल्स में क्लाइंट ने बताया कि उसको और भी डिज़ाइंस चाहिए डिफरेंट टाइप की। तो इससे लग रहा ये है कि लोगो डिज़ाइन का बजट जो है वो वन ट्वेंटी डॉलर है और लेकिन क्लाइंट को लॉन्ग टर्म के लिए कोई डिज़ाइनर चाहिए। तो इधर मैंने ये इसलिए लिख दी है कि please let me know in Upwork inbox if you need anything else as well. तो अगर क्लाइंट को कोई और चीज़ भी रिक्वायर्ड होगी तो क्लाइंट इनबॉक्स में बता देगा। और एंड पे मैंने लिखा है and I would love to discuss this project with you in the Upwork inbox, ये ई भी लिख देते हैं। और फिर एंड पे आपने thanks लिखना है, कॉमा लिखना है और नेक्स्ट लाइन में अपना नाम लिख देना है। और कभी-कभी ये होता है कि आप अगर बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट ले रहे हो प्रोजेक्ट में तो क्लाइंट फिर भी आपको कंसीडर कर लेता है। तो मैंने टू द पॉइंट बात की है, कोई लंबी चौड़ी बात नहीं की। क्लाइंट के प्रोजेक्ट से रिलेटेड ही मैंने क्लाइंट को बताया कि दो लोगो कंसेप्ट्स मिलेंगे और पांच रिवीजन्स क्लाइंट को मिल जाएंगी, और अगर क्लाइंट के पास कोई क्वेश्चन है तो क्लाइंट इनबॉक्स में बातचीत कर सकता है। तो इस तरह से मैंने प्रोजेक्ट का ये जो है proposal लिखा है। आपने भी इसी तरह से टू द पॉइंट लिखना है ताकि क्लाइंट जल्दी से वो proposal पढ़े और क्लाइंट फिर आपको मैसेज भी कर सकता है और डायरेक्ट ऑर्डर भी प्लेस कर सकता है। उसके बाद आपने करना ये है कि इधर जो है अपलोड पे क्लिक करना है और अटैचमेंट्स जो भी होती हैं वो आपने ऐड कर देनी है। और आप जो भी है अपने जो प्रोजेक्ट है उससे रिलेटेड जो भी होगी अटैचमेंट्स आपने अपलोड कर देनी। सपोज़ ये जो है लोगो डिज़ाइन का प्रोजेक्ट है तो मैं इधर जो है अपने प्रीवियस लोगो डिज़ाइंस जो मैंने डिज़ाइन किए हुए हैं वो अटैच कर दूंगा और फिर proposal सेंड कर दूंगा। कई बार होता ही है कि क्लाइंट आपके प्रीवियस वर्क से इम्प्रेस होके भी आपको ऑर्डर प्लेस कर देता है। और उसके बाद आप आएंगे इधर सबमिट proposal पे क्लिक करेंगे और फिर इधर आई अंडरस्टैंड पे क्लिक करेंगे और सबमिट पे क्लिक कर देंगे और इधर येस I understand पे क्लिक करेंगे और कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। और ये देखिए इधर लिखा हुआ है योर proposal वाज सबमिटेड और इधर टिक भी आ गया है। तो proposal सबमिट हो गया हमारा upwork पे। और अगर क्लाइंट आपको ऑर्डर प्लेस करेगा फिर इस proposal के बाद तो आपको इधर नोटिफिकेशन शो होगा और आप फिर ऑर्डर जो है कंप्लीट करेंगे और फिर डिलीवर कर देंगे। इसके अलावा अगर क्लाइंट आपको मैसेज करता है तो भी आपको इधर मैसेज का नोटिफिकेशन आ जाएगा और फिर क्लाइंट से आप उधर बातचीत कर सकते हैं और फिर बाद में भी क्लाइंट ऑर्डर प्लेस कर सकता है। तो ये सीन है, इस तरह से आप proposal सेंड करें, होपफुली आपको फ़ायदा होगा और जल्दी ऑर्डर्स मिल सकते हैं upwork पे। तो वीडियो पसंद आई है तो वीडियो लाइक कर दें, न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मैं इसी तरह upwork, फाइवर और ऑनलाइन अर्निंग की वीडियोज़ आपके लिए लाता रहूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.